नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं सांत्वना आपके साथ। bihar में त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव का पहला चरण समाप्त हो चुका है। बता दें कि बीते 24 सितंबर को पहले चरण की मतदान पूर्ण हो चुके हैं और आज पहले चरण के मतगणना का पहला दिन है। आज से पहले चरण की मतगणना शुरू की जाएगी और क्या कुछ संबंधित जानकारी है इस मतगणना को लेकर, आइए आपको बताते हैं विस्तार से। bihar के 10 जिलों की एक सौ इक्यावन पंचायतों में आज मुखिया, पंचायत समिति सदस्य, वार्ड सदस्य, सरपंच, पंच एवं जिला पार्षदों के लिए पहले चरण के मतदान की मतगणना होने जा रही है। पहले चरण के मतदान में करीब 60% वोट पड़े थे। bihar में 11 चरणों में हो रहे पंचायत चुनाव के पहले चरण का मतदान शुक्रवार को समाप्त हो चुका है। मुखिया, पंचायत समिति सदस्य, वार्ड सदस्य, सरपंच, पंच एवं जिला पार्षदों के चुनाव के लिए मतदान हुए हैं और अब रविवार और सोमवार को संबंधित जिला मुख्यालयों में मतगणना हो रही है। मतदान की ही तरह मतगणना के लिए भी सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल किया जाएगा। ईवीएम से प्राप्त आंकड़ों के आधार पर ओसीआर सॉफ्टवेयर के माध्यम से परिणाम दिया जाएगा। पहले चरण में 10 जिलों के 12 प्रखंडों के एक सौ इक्यावन पंचायतों में मतदान हुआ था। इसमें करीब 60% मतदाताओं ने अपने मताधिकार का प्रयोग किया था। बात करें जमुई की, तो जमुई के साथ ही सिकंदरा प्रखंड की 13 पंचायतों के एक हजार पंचानवे प्रत्याशियों के भाग्य का फैसला को लेकर जिला मुख्यालय स्थित केकेएम कॉलेज में मतगणना केंद्र बनाया गया है। मतगणना को लेकर शहर में भी शांति व्यवस्था बनाए रखने के उद्देश्य से विभिन्न क्षेत्रों में धारा 144 लागू की गई है। विभिन्न मार्गों पर वाहनों का परिचालन प्रतिबंधित कर दिया गया है। बात करें नवादा की, तो नवादा के गोविंदपुर प्रखंड के 9 पंचायतों के कुल 923 प्रत्याशियों के भाग का फैसला करने के लिए केएलएस कॉलेज में मतगणना होने जा रही है। उम्मीदवारों व समर्थकों का आना शुरू हो चुका है। लोग कतारबद्ध होकर मतगणना केंद्र में प्रवेश कर रहे हैं। बांका की बात करें तो बांका के धौरैया, मुंगेर के तारापुर व जमुई के सिकंदरा प्रखंडों में 24 सितंबर को हुए मतदान की मतगणना हो रही है। बांका के पीबीएस कॉलेज में मतगणना सुबह 8 बजे से ही शुरू हो जाएगी। मतगणना कर्मी सुबह 5 बजे से ही पहुंच चुके हैं। धौरैया के मैकैता बबूरा पंचायत का परिणाम सबसे पहले आएगा। सुबह 9 बजे तक इसका परिणाम जारी होने की उम्मीद है। इसके बाद 10 बजे तक से काठबन गांव और गौरा पंचायतों के परिणाम आने शुरू हो जाएंगे। हर घंटे 2 से 3 पंचायतों के परिणाम जारी किए जाएंगे। मुंगेर के तारापुर प्रखंड के 10 पंचायतों की मतगणना डाइट केंद्र मुंगेर में होने वाली है। मतगणना के लिए वहां 17 टेबल बनाए गए हैं। बात करें गया की, तो गया के बेलागंज के लिए स्ट्रांग रूम व मतगणना केंद्र मानविकी भवन में तो खिजर सराय के लिए मतगणना हॉल गया कॉलेज के मानविकी भवन में बनाए गए हैं। वहीं मतगणना आठ बजे से शुरू हो रही है। पंच व सरपंच के चुनाव बैलेट पेपर से कराए गए हैं, जिनके नतीजे आने में अधिक समय लगेगा। शेष चार पदों के लिए ईवीएम से मतदान होने के कारण नतीजे जल्दी जल्दी आ जाएंगे। मतगणना को लेकर सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए गए हैं, इस पर लोगों की नजरें टिकी हुई हैं। मतगणना के दौरान एवं बाद में प्रत्याशियों के समर्थक आपस में ना उलझे, इस पर प्रशासन की कड़ी नजर भी है। पहले चरण में कुल 4646 पदों के लिए 15,078 प्रत्याशियों ने भाग आजमाए हैं। इनमें पुरुष प्रत्याशियों की संख्या सात हजार एक सौ इक्यानवे है, जबकि सात हजार आठ सौ अड़सठ महिलाओं ने भी ताल ठोका है। पहले चरण में आठ हजार अंठानवे प्रत्याशी पहले ही निर्विरोध निर्वाचित हो चुके हैं। नामांकन नहीं हो रहे होने के कारण बहत्तर पद रिक्त भी रह गए हैं। तकनीकी कारणों से अरवल जिले में पंचायत समिति सदस्य के एक पद पर पूर्ण मतदान भी कराया जाएगा। बता दें कि रोहतास में बासठ प्रतिशत मतदान हुए हैं, कैमूर में साठ प्रतिशत, औरंगाबाद में बासठ प्रतिशत, गया में साठ प्रतिशत, नवादा में संतावन प्रतिशत, जहानाबाद में छप्पन प्रतिशत, अरवल में उनसठ प्रतिशत, बांका में इकसठ प्रतिशत, मुंगेर में संतावन प्रतिशत और जमुई में इकसठ प्रतिशत मतदान पूर्ण हुए हैं। बता दें कि पहले चरण के आज मतगणना का पहला दिन है, दूसरा दिन कल यानी सोमवार को होगा और इसके साथ ही मतगणना केंद्र पर कर्मचारी सुबह पाँच बजे से ही पहुंच गए हैं और अब मतगणना की प्रक्रिया को शुरू किया जाएगा। हर घंटे दो से तीन पंचायतों का रिजल्ट जारी किया जाएगा। इसके लिए प्रशासन ने अपनी कमर कस ली है। कई इलाकों में एक सौ चौवालीस की धारा भी लागू कर दी गई है और प्रत्याशियों के समर्थक आपस में ना भिड़े, इसके लिए भी जिला प्रशासन सख्त से सख्त इंतजाम में जुटी हुई है और प्रशासन की पैनी नजर प्रत्याशियों व समर्थकों पर घिरी हुई है। तो अभी के लिए पंचायत चुनाव में बस इतना ही। अन्य कई अपडेट्स के लिए हमारे साथ जुड़े रहे News4Nation में। नमस्कार।